हेलो गाइस कैसे हैं आप सब लोग मुझे उमीद है आप सब लोग अपनी जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे तो आज के इस वीडियो में वन अप दी मोस्ट फैन फेवरेट लैप्टॉप दैट इस एसुस रोग जेफरस जी 14 2023 वाल हुए जो है लगबग चार जेनरेशन भी चुकी है और यह काफी ज्यादा जो है as of now present जेनरेशन में सुपर रिफाइंट हो चुका है तो इसमें ऐसा कुछ है नहीं दोस्तों कि वो कुछ नया कर पाएंगे ठीक है आप लोगों को भले यहां पे बहुत सारी फैनसी चीज़ से अल्रेडी इस लैपटॉप में हैं लेकिन फिर भी इस बार का जो प्राइस इन लोगों ने लीप लिया हुआ है इस बार की जो प्राइस इंक्रिमेंट इस लैपटॉप में आप लोगों को देखने को मिलती है मुझे नहीं लगता कि भी किसी भी आंगल से जो है as of now आप लोगों को justified जो है यहां पर देखने को मिलेगी now this is what happens when you take a laptop और when you make a laptop so popular that companies जानती है कि इस laptop को लोग जो हर आलत में खरी देंगे तो price increment जो है वो लोग कुछ जरुवत से ज्यादा यहां पर कर देती है and somewhere that disappoints the consumer तो यहां पर एक-दो specification है वो भी discuss हम लोग करेंगे लेकिन सब से पहले आते हैं दोस्तों यहां पर pricing को लेके क्या कुछ जो है मुद्दा यहां पर चल रहा है ठीक है now basically जो RTX 3050 ले लो या फिर अभी जो currently चल रहा है RTX 4050 उसके बारे में 4050 का कही ने कही बनाने का एक ही angle रहता है दोस्तों that is कि यहां पर pricing रखी जाए वो थोड़ी lower end पर पर रखी जाए ताकि जो common consumer है जो की entry level का consumer है वो जो है उसको खरीदे लेकिन यहां पर आप लोग देखेंगे दोस्तों इस laptop का जो RTX 4050 वाला model है with the Ryzen 7 7735 not even Ryzen 9 उस laptop की pricing आप लोग यहां पर देखेंगे दोस्तों around 1.5 lakh rupees है and now this is not at all MRP ठीक है आप लोग यहां पर देख सकते MRP की एक असी है और यहां पर इसको जो बेचा जा रहा है दोस्तों that is around 1.5 lakh तो एक time था मुझे अभी भी यादे दोस्तों ऐसा कुछ से ज्यादा 5-10 साल भी नहीं हुए हैं दो साल से ज्यादा की बात होगी मुश्किल की यह laptop का entry level वाला जो model हुआ करता था that used to start somewhere below 1 lakh स्ट्रेशच अरफ श्कुल को झांटी रहा है दी रहा लुशन है। आफ लोगों को जो है अघीर फारिया तरह साल जो है स्ट सेबेंदियाएं च्छेंट आप् सुपर और सेगे जन्यादानि तक बम्लेंदीएं तिन वाली ना जाएं घ्जा रएम नीधर SSD दो जो है आप लोगों को expansion slot यहां पर इस बार देखने को मिल जाएंगे 1TB NVMe Gen 4 SSD जो है आप लोगों को देखने को मिलती है port situation more or less पिछले बार की तरह ही same है कोई जो है इसमें changes नहीं किया हुआ है that is what I am telling you कि जब changes उतने ज्यादा हुए ही नहीं है except अगर आप लोग दोस्तो प्रोसेसर को लें प्रोसेसर को भी ऐसा है friends मैं आप लोगों को crystal clear ले बता देता हूं देखे ग्राफिक कार्ड के मामले में obviously NVIDIA का आप लोग जानते ही होंगे कि RTX 30 series से आने में 40 series में जब वो आई तो obviously improvement उन लोगों ने किये हुए है they have taken their own time of three to four years लेकिन यहां पे कहीन कहीन दोस्तों जो AMD है वो क्या कर रही है प्रोसेसर के नाम पे जो है common consumer को कहीन तो ही ठगने की कोशिश कर रही है because still it's their same 6000 series processor परक्सरिफ इतना है यहां पे जो इन लोगों ने boost clock है जो clock speed है वो थोड़ी बहुत जो है यहां पे बड़ा हुए apart from that you will see कि the manufacturing node is also same the number of ports the number of threads that is also the same now यह तो हो गया दोस्तों RTX 4050 वाला variant जहां पे आप लोगों को जो TGP value मिलेगी that is just 120 watt लेकिन यहां पे मुझे मालूम है कि लोग जो है ज्यादा तर यह वाला variant नहीं खरीदेंगे what they will try to do is to go at least for RTX 40 variant तो RTX 4060 variant जो है उसकी pricing आप लोग यहां पे देख पाएंगे दोस्तों around 2 lakhs रूपीज यहां पे आपको देखने को मिल जाती है which is really really very very much out of hands मैं इस laptop को इस बार straightforward आप लोगों को खरीदने के लिए दोस्तों यहां पे जो है मना कर रहा हूँ the reason being is देखो यार इतना ज्यादा पैसा देना ही है तो Asus के Rogue series के आप लोगों को और भी laptops मिल जाएंगे या फिर strict series के और laptop मिल जाएंगे जहां पे मैं यह नहीं बोलूँगा की कीमत इससे कम है कीमत लगबग 1,60,000 तक ही जो है पे आप लोगों करनी पड़ेगी लेकिन कम से कम जो display मिलेगा भाई वो जो है काफी जादा बड़ा मिलेगा in fact इनका एक 18 इंच वाला भी model है जहो की काफी जादा अच्छे quality की screen के साथ में आता है तो वो जो है आप लोग at least consider कीजिए जब इतने पैसे दे नहीं है तो कम से कम बड़ी screen ले उसका जो है यहां पे आनंद आप लोग उठा सकें ठीक है फिर उसके बाद बारी आती है दोस्तों यहां पे intermediate variants की जो की आप लोगों को 1.75 lakhs रुपीज के देखने को मिलते हैं यहां पर इन लोगों ने किया हुआ क्या है तो आप लोग यहां पर देख पाएंगे दोस्तों कि जो processor है इन लोगों ने just वो upgrade कर दिया है that means Ryzen 7 से Ryzen 9 में जाने के लिए अगर आप लोग सारे specification same रख दे तो 25,000 रुपय आप लोगों को यहां पर extra pay करने पड़ रहे है so which I feel is absolutely rubbish okay the product is very good no doubt the product will perform what it is meant for ठीक है काफी अच्छा product है काफी easy to carry है लेकिन यार इस चकर में आप ग्रहक की पूरी की पूरी कमर ही तोड़ दे रहे हो that I think is not good at all आपका क्या मानना है दोस्तों इस laptop के बारे में मुझे जो है comment section में जरूर लिकर बताईए मिलता हूं मैं आपसे अगर